हाय मेरे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। काफ़ी भाई लोग ऐसे हैं जो कुवैत में आने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है ना, जब वो लोग स्टार्टिंग में कुवैत में आते हैं, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो लोग Saudi return नहीं है, ना कि दुबई रिटर्न है, और जो एकदम नए हैं और जो पहली बार घर से आ रहे हैं और कुवैत में काम करने के लिए, तो उनके दिमाग में काफ़ी ज़्यादा ये सवाल चलता रहता है कि भाई अगर हम लोग कुवैत में जाएंगे तो हमको अगर अरबी नहीं आएगी तो हम कुवैत में क्या काम नहीं कर पाएंगे, हम कुवैत में नहीं रह पाएंगे और हमको सैलरी कैसे मिलेगी। तो काफ़ी लोग ऐसे हैं जो कुवैत में आने के लिए तैयार होते हैं, लेकिन वो इस वजह से नहीं आ पाते हैं। वो लोग डरते रहते हैं कि भाई हम कुवैत में जा रहे हैं, हमको अरबी आएगी नहीं और हम वहाँ पे कैसे काम करेंगे और हमको इंग्लिश वगैरह भी नहीं आ रही है। तो आज मैं आप लोग को पूरा आज बताने वाला हूँ अपने वीडियो के थ्रू। आज मैं आप लोग को एक रियलिटी जो यहाँ पे जो सच्चाई है, क्या सच्चाई है गाइस, अगर आप लोग कुवैत में आते हो आप लोग को अरबी आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए। अगर आप लोग को अरबी आ गई तो आप लोग को क्या यहाँ पे फ़ायदा होने वाला है, अगर आप लोग को अरबी नहीं आ रही है तो यहाँ पे आप लोग को नुकसान होएगा कि नहीं होएगा। काफ़ी भाई लोग के दिमाग में ये सवाल चलता रहता है, भाई अगर हम लोग कुवैत में जा रहे हैं, अगर हमको अरबी नहीं आएगी तो क्या हमको कंपनी से सब लोग भगा देंगे, क्या कंपनी में हमको रखा नहीं जाएगा, जो कहने का मतलब मेरा मकसद है। तो गाइस चलिए मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। हाय मेरे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आप लोग को मेरे चैनल पर काफ़ी ज़्यादा welcome है। अगर आप लोग नए हो तो एक बार मुझे लाइक कर देना ताकि लगे कि हाँ हमारे भाई लोग कुछ मुझे सपोर्ट करते हैं। लेकिन मैं क्या बताऊँ, हमारे भाई लोग जो वीडियो देखते हैं वो लोग लाइक भी नहीं करते हैं, बस फ्री में वीडियो देख लेते हैं। बहरहाल आपकी मर्जी है, मुझे कुछ नहीं कहना है। और जितने भाई लोग हमें दिल से सपोर्ट करते हैं मैं उन्हें तहे दिल से शुक्रिया बोलना चाहता हूँ। गाइस अगर आप लोग कुवैत में आना चाहते हो तो आप लोग को अरबी यहाँ पे आना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग को अरबी नहीं आ रही, मैं आप लोग को आगे वीडियो में बताने वाला हूँ कि आप लोग को क्या यहाँ पे प्रॉब्लम होने वाली है, प्रॉब्लम होगी कि नहीं होगी, और कंपनी या घर कहीं भी जगह पे जितने भी लोग कुवैत में आना चाहते हैं। चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले जिन लोगों को यहाँ पे अरबी आती है तो उनको फ़ायदा क्या होता है। और मान लेते हैं अगर आप लोग फ्रेशर हो और आप लोग को कम से कम पाँच से छः महीने लगता है अरबी आने में। और हम भी आए थे जब हम लोग कुवैत, जब मैं कुवैत में आया था, मैं अपनी बात करने वाला हूँ, मुझे कम से कम छः से सात महीना लग गया था और मुझे अरबी आ रही थी धीरे धीरे, यानी कि बाद में एक बैग आ गई थी अरबी काफ़ी तेज़ी से। मैं बताना चाहता हूँ कि मुझे अरबी आ गई थी क्योंकि मैं यहाँ पे रहता हूँ और हमारे भाई लोग यहाँ पे काम करते हैं, मसरी वगैरह लोग, तो उनके साथ अगर काम करोगे ना आप लोग को अरबी काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से आएगी, आप लोग को बहुत तेज़ी से अरबी वगैरह सीख सकते हो। लेकिन वहीं अगर गाइस अगर आप लोग के साथ कोई इंडिया का बंदा है या अरबी वगैरह नहीं जानता है, इंग्लिश जानता है, तो आप लोग को वहाँ पे अरबी नहीं आएगी। लेकिन यहाँ कुवैत में अरबी जानना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यहाँ पे ज़्यादातर काम अरबी में होता है, लेकिन वहीं पे इंग्लिश में भी काम चलता है। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ सिक्सटी परसेंट चांस ऐसा है जिसमें आप लोग को अरबी जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फोर्टी परसेंट ऐसा है जिसमें आप लोग इंग्लिश वगैरह बोल सकते हो। लेकिन यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो अरबी बोलते हैं, चाहे आप लोग कहीं पर चले जाइए काम पे, कहीं पे चले जाइए, आप लोग को अरबी मसरी लोग जरूर मिलेंगे। तो आप लोग जब भी कुवैत में आइए तो आप लोग प्लीज़ एक बात का ध्यान दीजिए कि अरबी सीखने पर थोड़ा फोकस कीजिए, क्योंकि हमारे भाई लोग क्या बोलते हैं ना, सीख लेंगे धीरे धीरे सीख लेंगे। भाई धीरे धीरे करते करते ना छः महीना हो जाता है, साल हो जाता है, फिर उसके बाद डेढ़ साल हो जाता है, दो साल हो जाता है। बाद में क्या बोलते हैं, भाई हमको अरबी आ ही नहीं रही है। और मेरे साथ कुछ लोग ऐसे हैं जो हमारे इंडिया के हैं, उनको अरबी आ ही नहीं रही है। तीन तीन चार साल हो गया है, बस थोड़ा मोड़ा जानते हैं। लेकिन जब कोई काम करने की बात आती है ना, वो लोग बोलते हैं कि भाई आप बात कीजिए, क्या बोला वो, क्या बोला, सैलरी बढ़ेगी नहीं बढ़ेगी, और कहाँ पर जाना है, कौन सा काम है, वो लोगों को अरबी आती नहीं है। तो मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि जब भी आप लोग कुवैत में आइए, यहाँ पे अरबी का अरबी बोलने पर ज़्यादा फोकस कीजिए, क्योंकि आप लोग को अरबी आ जाएगी ना, आप ही लोगों को फ़ायदा होएगा, ना कि दूसरे बंदों को। जब आप लोग को अरबी आ जाएगी ना, आप लोग कहीं भी अगर जा रहे हो तो आप लोग एड्रेस पूछ सकते हो, आपको कहाँ जाना है फ़लाना जगह। जिस तरीके से हम हमारे भाई लोग इंडिया में रहते हैं, जैसे बात करते हैं Hindi में ना, उसी तरीके से आप लोग यहाँ कुवैत में भी अरबी में बात कर सकते हो। जैसे कि आपको कहाँ जाना है, वेन रो इंत, मैं जा रहा हूँ अनारो, जैसे कि और भी बात होती है, जैसे कि आपको क्या चाहिए, सुनो ए भी इंत, जैसे कि अरबी में कई वर्ड होते हैं, जैसे कि एक नॉर्मल सी भाषा होती है। बस मैं आप लोग को एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ। तो हमारे भाई लोगों को जिनको अरबी आती रहती है, जितने भी लोग कुवैत में हैं, और जो, जो भी बंदा यहाँ पे आता है, कोई भी बंदा यहाँ पे अरबी सीख के नहीं आता है, मैं आपको हंड्रेड परसेंट बताना चाहता हूँ। अगर वही बंदा यहाँ पे अरबी सीखना चाहता है, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आप लोग Saudi return हो या आप लोग दुबई पे हो, दुबई वाले तो बहरहाल अरबी बहुत ही कम जानते हैं, जितने भी लोग हमारे इंडिया के हैं वहाँ पे अरबी बहुत ही कम लोग जानते हैं, ज़्यादातर वहाँ पे उर्दू वगैरह चलती रहती है। अगर आप लोग सऊदीया जाकर आ चुके हो और आप लोग कुवैत आना चाहते हो तो आप लोग को अगर अरबी सऊदी में आ रही होगी थोड़ी मोड़ी, तो आप लोग कुवैत में अरबी यानी समझ सकते हो, ज़्यादा अच्छी नहीं बोल सकते हो, यहाँ पे आप लोग को सीखना पड़ेगा। और यहाँ पे मैं देखता हूँ कुछ लोग ऐसे हैं जो यहाँ पे ना फ्रेशर वाले हैं, तो वो लोग काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहते हैं, भाई हमको अरबी नहीं आ रही है, हमारा कफील हमको बोला और हम समझ ही नहीं पाए। काफ़ी ज़्यादा पछतावा भी होता है, भाई वो क्या बोला और हम काम को कर ही नहीं पा रहे हैं, समझ नहीं पा रहे हैं उनका। बाद में क्या बोलते हैं, मुख माफ़ी यानी दिमाग नहीं है, गधा वगैरह बोलते रहते हैं। बहुत से ऐसी जगह है और अच्छे लोग नहीं बोलते हैं, लेकिन कुछ कुछ कंडीशन बोल सकते हैं। और अरबी बोलने का ये भी फ़ायदा एक होता है ना, आप लोग को कोई भी दूसरा बंदा गधा वगैरह नहीं बोल सकता है। जैसे कि अभी मैं यहाँ पे बैठा हुआ हूँ और आप तक ये शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। और अगर कोई बंदा यहाँ बगल में बैठा हुआ है और मुझे अरबी नहीं आ रही है, और अगर वो दूसरा बंदा दूसरे बंदे से बात कर रहा है, जैसे कि अरबी वगैरह में दूसरे अरबी लोग हैं, मसरी मसरी बात कर रहे हैं, और अगर वो मुझे कुछ अरबी में कुछ गलत बोलेगा और मुझे समझ में आ गया इस बंदे ने मुझे क्यों गलत बोला, तो मैं उसको बात कर सकता हूँ, भाई आपने मुझे ऐसा क्यों बोला, आप बोलते हो, आप बोलते हो, आप, आप कौन हो बोलने वाले मुझे। तो अगर आप लोग को अरबी आ रही है तो आप लोग उसको जवाब दे सकते हो। अगर आप लोग को अरबी आ ही नहीं रही है, आपको लोग अंग्रेजी में गाली देंगे, अरबी में गाली देंगे, आप लोगों को कुछ नहीं फ़र्क पड़ने होने वाला है। जैसे कि मैं आपको अपनी बात करने वाला हूँ, मैं यहाँ कुवैत में रहता हूँ और मुझे अरबी ठीक ठाक आ रही है, बहुत ही अच्छी नहीं आ रही लेकिन ठीक ठाक आ रही है। गाइस जैसा कि आप लोग को पता है ना, जो भाई लोग इंडिया से आते हैं कुवैत में काम करने के लिए, फ्रेशर वाले होते हैं, तो उनको कुछ भी नहीं आता है, कम से कम उनको लगता है चार से छः महीने लग जाता है। यहाँ पे जैसे कि एक नॉर्मल सी लैंग्वेज होती है ना कि मुझे कौन सा काम करना है और मुझे कब घर जाना है, मेरे ड्यूटी कब ख़त्म होएगी, तो ये सब आप लोग को अरबी में सीखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो यही यही सब आप लोग सीख लीजिए स्टार्टिंग में, क्योंकि यही सब काम आने वाला है। बाद में आप लोग जब सीख लोगे ना, जब आपकी जो लैंग्वेज है अगर इंप्रूव हो जाएगी ना, तो आप लोग काफ़ी तेज़ी से और भी चीज़ों सीख सकते हो। लेकिन हमारे लोग जो ऐसे हैं जो बोलते हैं भाई ठीक है, हमारा जो मुदीर वगैरह है वो इंडिया का है। काफ़ी जगह पे कुवैत में ऐसा भी होता है ना, आपका जो बॉस है इंडिया का भी हो सकता है, सुपरवाइजर आपको हमेशा इंडिया में बोलेगा, यानी कि Hindi में बोलेगा। इंडिया का मतलब क्या होता है ना, Hindi में बोलेगा। यहाँ कुवैत में आपको Hindi बोलने वाला काफ़ी ज़्यादा बंदा मिल सकता है। जैसे कि जो बंगाली होते हैं वो भी Hindi बोलते हैं, जो नेपाली होते हैं वो भी Hindi बोलते हैं, यानी कि आप लोग को यहाँ पे कुवैती लोग भी Hindi बोलते हैं। कुछ कुछ लोग ऐसे हैं, क्या बोलते हैं, क्या हाल है भाई साहब, इतना बोलते हैं। आप क्या बोलना, ठीक है सर, और उनको ये पता होता है कि उसका जवाब क्या है। तो हमारे भाई लोग जो कुवैत हाउस में काम करते थे और जो कंपनी में काम करते थे, जो Hindi बोलते थे, उन्होंने कुवैती को सिखा दिया है, अरबी लोगों को सिखा दिया। यहाँ तक कि मैं आपको बताना चाहता हूँ, ईरानी लोग भी Hindi बोलते हैं अच्छी खासी। तो आप लोग को अंदाज़ा हो गया कि यहाँ पे Hindi बोलना वाला भी, जैसे कि मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे Hindi काफ़ी ज़्यादा लोग बोलते हैं, लेकिन ऐसा मत सोचना कि हम यहाँ पे अरबी नहीं सीखेंगे और हम Hindi आराम से बोल लेंगे। तो हर जगह पे ऐसा नहीं होता है। कहीं के पे आप लोग को ऐसा हो जाएगा कि बस अरबी चलेगी, Hindi वगैरह नहीं चलेगी। जैसे कि अगर गाइस कंपनी में आप लोग काम करोगे ना, जो आपके साथ काम करेंगे, जैसे कि मान लेते हैं अगर आप लोग कुवैत में आते हो एक हेल्पर के तौर पर, और आप यहाँ पे आ रहे हो और यहाँ पे हेल्परी कर रहे हो, आराम से काम कर रहे हो, और आपके साथ Hindi बोलने वाला है, कोई इंडिया का बंदा है, कोई कहीं का बंदा है, ठीक है, चलता है। बाद में क्या हुआ, आपका कोई बॉस आ गया और आपको बोलेगा कि ये काम क्यों नहीं किया, ये काम क्यों पेंडिंग है, आपको अरबी में बोलेगा, आपको काम समझ में आएगा नहीं। बाद में क्या सोचोगे आप, बाद में आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है, आप उसकी बात को समझ नहीं पाओगे, फिर उसको जवाब क्या दोगे। मान लेते हैं अगर आप लोग को अरबी आ रही है, ठीक है, आपका बॉस आया और आपको बोला ये काम क्यों नहीं रेडी है, आप लोग उसको बोल सकते हो कि मैं यहाँ पे नहीं काम कर रहा हूँ, अभी मैं नया आया हूँ और ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम, यानी कि आप लोग उसको बात कर सकते हो, उसको कम्युनिकेट कर सकते हो, उसको समझ में आ जाएगा। वहीं पे जो दूसरा बंदा होता है उसको कुछ भी नहीं आ रहा है, अरबी भी नहीं आ रही, यानी कि अगर दूसरा बंदा कुछ अरबी में स्पीक कर रहा है तो दूसरा बंदा जो हमारा इंडिया वाला है उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो बोलेगा क्या, उसका जवाब क्या देगा, तो वहीं पे प्रॉब्लम हो जाती है, वहीं पे जॉब वगैरह चली जाती है। वहीं पे अगर आप लोग उसको बोल दोगे ना मैं जदीद हूँ, मैं नया हूँ, तो उसको समझ में आ जाएगी। अगर अच्छा बंदा रहेगा ना तो कोई बात नहीं, आपको छोड़ देगा। वहीं पे अगर कुछ दूसरा बंदा है जो अरबी है, आपको प्रॉब्लम कर सकता है, यहाँ तक कि आपको जॉब जा सकती है कंपनी में, आपको नुकसान हो सकता है। तो गाइस चलिए आज वीडियो को यहीं पर अलविदा कहना चाहता हूँ। वीडियो को लंबे नहीं करते हैं, वीडियो लंबी हो जाती है, अच्छा लगता नहीं है। तो गाइस अगर आप लोग मेरी वीडियो यहाँ तक देख रहे हो तो आप लोग को तहे दिल से शुक्रिया। और हमारे भाई लोग कुछ लोग ऐसे हैं जो 100-200 लोग देखते हैं और वो लाइक भी नहीं करते हैं यार, मैं देखता हूँ लाइक बहुत ही कम आता है। बहरहाल आपकी मर्जी है, आप लोग तो लाइक करना चाहते ही नहीं हो, क्योंकि ये भाई इतनी मेहनत से वीडियो बनाता रहता है। बहरहाल आपकी मर्जी है। तो गाइस चलिए मिलते हैं कल नए टॉपिक, तब तक के लिए बाय बाय।